अच्छा, मुझे लगा था जब इसकी छमिया का सारा कुछ जो ड्रामा है एक्सपोज हो जाएगा ना, तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत ये सुधर जाएगा डीडी दल्ला, लेकिन ना भाई ना, ये सुधरने का नाम नहीं ले रहा है। इसको एक मिल गया है कंटेंट, गंदगी करो, व्यूज़ खाओ, पैसे बनाओ, डॉलर छापो, और ये वही में लगा पड़ा है। मुझे ये नहीं समझ आ रहा है कि लोग क्यों देख रहे हैं। भाई मत देखो इसको, आप लोग क्यों नहीं समझ रहे हो? जब जो लोग फातिमा को अगर सपोर्ट कर रहे हैं वो लोगों को भी सोचना चाहिए कि अगर कि इसने फातिमा के साथ में गलत किया है बकौल आप लोगों के, तो आप लोग फिर इसको क्यों व्यूज़ दे रहे हो? इसको देखना बंद करो, इसको अनसब्सक्राइब करो, इसको बाइकआउट करो भाई, इसको व्यूज़ मत दो। खाली अनसब्सक्राइब करने से कुछ नहीं होगा, मेन तो व्यूज़ होते हैं जो आप लोग दे रहे हो, तो डॉलर तो उसी से बन रहे हैं ना, तो फिर मतलब क्या है? मत देखो, मत देखो, मत देखो, समझ आई? ये बेशरम सुधरने वाला नहीं है, अभी भी बेशरम की तरह आके बैठ जाता है रिएक्शन देने के लिए। चोरी तो चोरी, ऊपर से सीना चोरी, ये अच्छा है भाई इसका। और छमिया बेगैरत, एक बात सुन, मुझे पता है तू अच्छे से मेरी लाइव वीडियो सब कुछ सुनती है ना, तो एक बात सुन, जिस तरह से फातिमा ने इसके कैमरे पकड़ पकड़ के लोगों के लिए रिएक्शन बनवाई थी ना, आज देख ले फातिमा की क्या हालत हुई है, है ना, उसकी दुर्दशा क्या हुई है, दिख गया तुझे? तो है ना, इतना याद रख, ये जो तू कैमरे पकड़ पकड़ के उसके रिएक्शन वीडियो बनवा रही है ना, कल तेरी भी यही हालत होनी है। तू टेंशन मत ले, अल्लाह यहाँ का यही देता है। फातिमा ने आयशा के साथ की थी, वो भी भुगती, अब तूने फातिमा के साथ की है ना, तू भी भुगतेंगी, समझी? तू कुछ ऊपर से आई हुई परी नहीं है जो तू नहीं भुगतेंगी, इंशाल्लाह तू भी भुगतेंगी। फातिमा ने एक बच्चे की हाय ली थी, अली की, तूने तो तीन तीन बच्चों की हाय ली है। सोच तेरा हाल तो फातिमा से भी ज़्यादा बुरा होगा। फातिमा को बिना डिवोर्स के उसने तेरे से शादी किया है ना, तुझे तो डिवोर्स दे के किसी से शादी करेगा, टेंशन मत ले। और ये कैमरे पकड़ना ना बंद कर दे छिचोरी औरत। और फ़कीर के मुंह का डीडी, तू क्या समझ रहा है अपने आप को? जब से तेरा निकाह हुआ है तूने वो सनिया का चश्मा लेके अपने आंखों पे चढ़ा लिया है और पागलों की तरह वही पहन पहन के घूम रहा है। पता नहीं अपने आप को तू क्या समझ रहा है बुढ़े घोड़े। तीसरी तेरी शादी है, ठीक है, जवान तेरा बेटा होने को आया है, अपने आप को कमसीन समझ रहा है, जवान लौटिया पठान। हाँ, समझ में नहीं आ रहा तुझे कि तू कितना बड़ा छिछोरा दिख रहा है? हाँ, आके बैठ गया तू रिएक्शन देने के लिए, वो चश्मे का तो तू पीछा ही नहीं छोड़ रहा। बाकी बहुत बड़ी बड़ी बातें हैं भाई, जैसे कि मैंने आप लोगों को बोली थी ना कि इनकी ये शादियों के पीछे, ये अफेयर के पीछे बहुत बड़ी बड़ी कहानियाँ हैं, सारी आएंगी भाई, एक एक करके सारी कहानियाँ आएंगी। और रही बात के फातिमा की, तो उसकी भी सच्चाई आएंगी। बस जैसे जैसे वक्त आएगा ना वैसे वैसे कहानियाँ खोलूंगी।
मतलब अपनी हरकतों से बाज नहीं आना, ठीक है। बड़ी बड़ी संपत्तियां गेन की जा रही हैं, बहुत डॉलरों और पता नहीं क्या क्या मतलब बोला जा रहा है। <clears throat>
बात भी देखो तो कौन कर रहा है कि हरकतों से बाज नहीं आना। तू बाज आ गया क्या अपनी हरकतों से? अच्छा, ये ब- बंदा था जो गोंचू के ऊपर उंगली उठाता था कि उसने दूसरी शादी करके बड़ा गुनाह कर दिया है, बड़ा जुल्म कर दिया था उसने पिटारा के ऊपर। और जब इसके ऊपर बात आई तो ये आके उल्टा रिएक्शन दे के लोगों को उल्टे जवाब दे रहा है, लोगों को धमकियां दे रहा है, लोगों के ऊपर वीडियो बना रहा है। अरे भाई, तो तू जो बोल रहा है कि सिंपिया सिंपतियाँ गेन की जा रही है, तो जब पिटारा सिंपति गेन कर रही थी तब तुझे क्यों नहीं याद आया कि पिटारा सिंपति गेन कर रही है? वो टाइम पे तो तू बड़ा उसका साथ दे रहा था, जब शर्म नहीं आ रही थी तुझे कि तू क्यों उसका साथ दे रहा है? जब तुम लोग अब ये डायलॉग मार रहे हो कि शादी करना अलाउड है, तो खाली तुम लोगों के लिए अलाउड है, गोंचू के लिए अलाउड नहीं था, उसके लिए इस्लाम नहीं था। हाँ, वो दोनों को नहीं खिला सकता था, उसकी भी प्रॉपर्टी थी, ज़मीन वगैरह सब थी, जो पिटारा ने उसकी शादी के वजह से अपने नाम पे करवाई थी। सेम वैसे ही फातिमा ने करवाई है, अपना घर नाम पे करवा के तेरे शादी की इजाज़त दी है। तो तू आके जो इस तरह से अ, जता रहा है कि तूने किया तो बहुत अच्छा किया, तुझे तो इजाज़त थी, लेकिन अगर के गोचू ने किया था तो उसने बड़ा जुल्म कर दिया था। हाँ, पिटारा को सिंपैथी मिली थी वो सही थी, और कोई अगर सिंपैथी ले रहा है तो वो बहुत गलत है। गलत तो मैं इसको भी बोलूँगी और पिटारा को भी, लेकिन तू वो टाइम पे क्यों भूल गया था कि सिंपैथी गेन की जा रही है? वो टाइम पे तो तुझे बड़ा ही याराना याद आ रहा था पिटारा के साथ में। एक नंबर का ही आदमी है ना, सच्ची में क्या बोलूं। अभी इसको समझ में आ गया है कि पिटारा वाला जो कंटेंट था ना वो हमारे से चल पड़ा है, इसके लिए आके बैठ के इतना रुबाब से ये रिएक्शन वीडियो बनाता है। अरे इसके मुंह पे मारो इसका रिएक्शन वीडियो और देखना बंद करो।
नहीं ना, जितना आपने साथ दिया मैंने भी तुम्हारा उतना साथ दिया है। मैंने।
तो सबसे पहली बात तो इससे ये साबित होता है, जो कि मैं बहुत टाइम से सालों से बताती आ रही हूँ कि लोग एक दूसरे के ख़िलाफ़ इसके लिए नहीं जाते हैं क्योंकि सब एक दूसरे का गंदा गंदा राज ढाक के रखते हैं। इसके लिए कोई भी एक दूसरे का सच नहीं बताता, एक दूसरे के ख़िलाफ़ नहीं जाता। ना ही तो कोई एक बंदा होगा इनके ख़ानदान में जो बहुत अच्छा है और ना ही कोई एक बंदा ऐसा होगा कि बहुत बुरा है। सब के सब, जैसे मैं हमेशा बोलती हूँ ना कि गंदी मछली है ये सब, एक तालाब में सभी नंगे हैं, कौन किसके ऊपर उंगली उठाएगा। अब जाके ये बोल रहा है कि तूने तो अपने ही बड़े भाई के घर ख़राब कर दिया था, और अगर तूने मेरा सपोर्ट किया है, मेरा साथ दिया है, तो मैंने भी तेरा बड़ा साथ दिया हूँ। अच्छा, इसके लिए मतलब पिटारा भी तेरी ये गंदी चीज़ों को छुपा के रखती है, इसके लिए तूने भी उसकी गंद को छुपा के रखा है। अगर वो आके तेरे पे रिएक्शन वीडियो बना दे कि तूने फातिमा के साथ में बड़ा जुल्म कर दिया, तो तू तो पिटारा की भी सारी पोल पट्टियाँ खोल देगा। और मैं गारंटी देती हूँ पिटारा इसके ऊपर एक लफ्ज़ नहीं बोलेंगी, एक लफ्ज़ नहीं बोलेंगी वो बंदी, क्योंकि उसको पता है कि जो भी इसके खिलाफ बोलेगा ना, इसका सच बताएगा ना, ये उसका सच बता देगा।
ये कितना बड़ा ब्लैकमेलर है, कितना बड़ा ये गिरा हुआ आदमी है ना, ये पूरे ख़ानदान को पता है। इसके लिए पिटारा कभी भी आके नहीं बोलेंगी, कभी नहीं, वो बहुत डरती है इससे। बाकी बार बार ये एक ही बात बोल रहा है कि तुमको नहीं पता था कि मैं शादी करने जा रहा हूँ, आप अपन एक ही रूम में बैठते थे, तुमको सारा कुछ तो पता था, फिर तुम यहाँ पे आके कम्युनिटियाँ लगा रहे हो, ड्रामे कर रहे हो, सिंपैथी ले रहे हो, तो तुमको तो सब कुछ पता था। तो ये बात के ऊपर तो देखो मुझे भी यही लगता है कि हाँ इसके भाई को ना, फातिमा के भाई को भी सब कुछ पता था, बल्कि पूरे ख़ानदान को ही पता था भाई। और मैं ये बात है ना रिपीट कर करके थक गई हूँ कि इनके इधर नॉर्मल है, ठीक है। और अभी तो इनको मिल गया है वाईटी के शादी जो नॉर्मल है वो करो और वाईटी पे लेके आओ, सिंपैथी लो, डॉलर छापो, ये सारा कुछ इनका चल रहा है। तो बिल्कुल इसको भी पता था, इसके भाई को भी पता था, इसके पूरे ख़ानदान को पता था।
कम्युनिटी लगाओ, लेकिन मुझे मेरी बातों का जवाब देना, ठीक है। मदनी का घर तुमने क्यों खराब किया था? <clears throat> तुमने जब हम नैना तुम्हारे घर, नैना इधर रहती थी, मदन साहब जो है ना तो सऊदी अरब चले गए थे, तो नैना के साथ तुमने बदतमीजी करने की कोशिश क्यों की थी? गैरतमंद भाई, ठीक है, बड़ी गैरतमंद भाई हो ना तुम, क्यों बदतमीजी करने की कोशिश की थी? और नैना हमारे घर पे भाग के आ गई थी कि Dilbar भाई और ये फातिमा भी थे, सब लोग थे, ठीक है, और कि ये हमारे साथ जो है ना, ये भाई ये मेरे साथ बदतमीजी कर रहा था, ठीक है। तो उस दिन तो तू तो बड़ा गैरतमंद है, तुझे तो तू तो अपनी भाभी को नहीं छोड़ सका, ठीक है, अपनी भाभी के साथ बदतमीजी करने पे तो उड़ता रहता है, तू मेरे पर गैरतमंद की बातें करता है, ठीक है। मैंने तो तेरी तरह हरकतें नहीं की जो हरकतें तू कर चुका है, ठीक है। अपनी भाभी के साथ, भाभी माँ की जगह पे होती है, ठीक है, तूने तो उसको, उसके साथ भी बदतमीजी करने की कोशिश की और तू नाम मेरा लेता है कि भाई मैं, मैं गिरा हुआ हूँ भाई।
सबसे पहली बात कि भाभी माँ की जगह पे होती है, तो खाला किसकी जगह पे होती है? खाला माँ की जगह पे नहीं होती है। तो खाला के साथ में तो तूने अपनी पूरी पूरी औकात दिखाया था, इंसाफ बीबी इंसाफ बीबी करके, और कुछ दिनों में तू फिर से वही हरकतों पे आने वाला है, मुझे पता है, ठीक है। तो तू ये चीज़ दूसरे को जब सिखा रहा है ना कि खाला ए, भाभी माँ की जगह होती है, तो खाला भी माँ की जगह होती है, उसके साथ में तूने ये किया। रही बात तुम्हारी पिटारा खाला की, उसके तो तुम तरबूज देखते रहते हो, तो कभी कमर देखते हो, उसके ऊपर तुम गंदी नीयत रखते हो, उसके साथ में तुम्हारा क्या क्या रिलेशन रह चुका है, तब तुम्हें याद नहीं आया कि खाला माँ की जगह पे होती है, ठीक है। रही बात के तुम्हारी भाभी की, कि तुमने अपनी भाभी के ऊपर कभी हाथ नहीं डाला है, तो वो तुम्हारे भाई के बदौलत, अगर के तुम्हारा भाई चला जाए ना तो तुम इतने दरिंदे आदमी हो कि तुम अपनी भाभी को नहीं छोड़ोगे, ठीक है। तो ये बात के ऊपर भी किसी और को उंगली उठाने से पहले अपने गिरेबान में झांको। रही बात के मदनी जब सऊदी में था तो शहजाद ने अपनी भाभी नैना के ऊपर हाथ डाला था, मतलब कि इज्जत लूटने की कोशिश की थी, तो तुमको गैरत नहीं आई शहजाद, शहबाज जो भी नाम है मुझे नहीं याद रहता, तो इसको गैरत नहीं आई अपनी भाभी के ऊपर हाथ डालने की? सच बात है, उसको गैरत आनी चाहिए थी, उसको शर्म आनी चाहिए थी। पहली बात ये बता डीडी दल्ले कि अगर के इसने तेरी बहन के साथ में ये हरकत किया था तो तू इससे दोस्ती कैसे रखा था? जैसे कि तूने पहले बोला कि तूने भी इसको बड़ा सपोर्ट किया है, तो क्यों सपोर्ट किया था? जब इसने तेरी बहन की इज्जत पे हाथ डाला तो तूने ऐसे आदमी को क्यों सपोर्ट किया? ऐसे आदमी को तुम लोगों ने अपने घर में क्यों रखे? ऐसे आदमी के साथ में तू दोस्ती क्यों रखता था? जब Babar इसको अपने फूड पांडा में जो भी इसने शॉप खोला था उसमें काम पे रखा हुआ था, तो तूने क्यों नहीं मना किया? तेरे अंदर की वो गैरत कहाँ चली गई थी? और तू सोच रहा है, जैसे कि मैं हमेशा बोलती हूँ ना, जब पंख खोलता है ना मोर, मोर अपने पंख जब पूरे खोलता है ना, उसको लगता है कि मैं खूबसूरत लग रहा हूँ, लेकिन उसको ये नहीं पता होता कि वो नंगा हो रहा है। तो तू यहाँ पे ना सहजात सहबाज जो भी है उसको नहीं, तू अपनी बहन को गंदा कर रहा है, जो कि तू हमेशा करता है, है ना। इसमें उसकी तो कोई इज्जत नहीं जा रही है, वो तो जैसे कि तुम लोगों की सोच है ना, आदमी जात है वो, आदमी जात, तो उसकी तो इज्जत नहीं जा रही है, तेरी बहन की जा रही है। कि तेरी बहन का मतलब कैरेक्टर तूने इतना गंदा वाइटी पे करके रखा है कि लोग तो ये सोचेंगे कि वो क्या इज्जत पे हाथ डाला होगा, तेरी बहन तो खुद ही लेट गई होगी, क्योंकि तूने तेरी बहन का कैरेक्टर वाइटी पे बहुत गंदा करके रखा है। तुझे ये बात बोलते हुए शर्म नहीं आई? तुझे ऐसा थंबनेल टाइटल लगाते हुए शर्म नहीं आई कि तूने नैना के साथ में क्या किया था? अरे तेरे जैसे भाई को डूब के मर जाना चाहिए। यहाँ पे उंगलियां तेरी बहन के ऊपर उठेंगी, ना कि वो लड़के या आदमी के ऊपर। तुझे डूब के मरना चाहिए। इतना तू बेगैरत घटिया इंसान है ना कि तेरे से तो अब ये भी उम्मीद नहीं रखी जा सकती है कि ये बात अगर तेरी बेटी के लिए हो तो तुझे कैसा लगेगा, क्योंकि बेटियों का तो तूने सोचा ही नहीं, तू तो जाके छमिया की गोद में लेट गया। तो अब तो हम ये भी नहीं बोल सकते। बेटियों को अगर इतना प्यार रहता तेरे दिल में बेटियों के लिए तो तू कभी भी ये गिरी हुई हरकत नहीं करता। तो थोड़ा सी ना शर्म कर, डूब के मर जा कि तूने जो ये टाइटल थंबनेल लगाया है, जो तू ये बात कर रहा है ना कि तूने मेरी बहन के ऊपर हाथ डाला था, अपनी भाभी के ऊपर हाथ डाला था, तो इसमें तेरी भाभी की, तेरी बहन की, सॉरी उसकी भाभी और तेरी बहन की इज्जत जा रही है, ना कि उसकी जा रही है। और तू इतना बेगैरत भाई साबित हुआ कि एक आदमी ने तेरी बहन की इज्जत पे हाथ डाला और वो आदमी को तुम लोग घर में रखे थे। वो आदमी के साथ में तेरी इतनी अच्छी दोस्ती थी कि उसको ये तक के पता था कि तू दूसरी शादी करने जा रहा है, तीसरी, है ना, इतनी अच्छी तेरी दोस्ती थी। तो यहाँ पे लानत वो आदमी के ऊपर नहीं, मैं तो तेरे ऊपर भेजती हूँ, लख दी लानत है तेरे ऊपर मनूस। बाकी आप लोगों को पता ही है कि अगर ऐसी कोई बात होती ना तो कहीं ना कहीं से कोई ना कोई, बोलते ना आग लगती है तो धुआं निकलता है। बाकी मैंने मेरी तरफ से मेरा जो भी आ, मुझे पता लगाना था, वो सारी चीज़ों से मैंने पता लगाई तो ऐसी कोई भी बात नहीं थी। हाँ बस वो बोलते हैं ना घर तुड़ाने के लिए या झगड़े करने के लिए। अब घर से नैना को नहीं रहना था, उधर पे जाना था, तो हो सकता है उसने वही नाम डाल दी होगी या ऐसी कोई बात ही नहीं हुई होगी और ये आके ज़बरदस्ती की कहानियाँ बना रहा है। और आप लोगों को ये बात भी मैं बता दूं कि लोग जब मतलब तलाक वगैरह होता है या छोड़ते हैं तो इस तरह के इल्ज़ाम इन लोग क्या बल्कि हर कोई करता ही है ना इल्ज़ाम लगा के ही कि बस भाई ऐसा हो गया तो ये हो गया तो वो गंद है तो हमको नहीं रहना, तो ये सारी बातें होती है। बाकी नैना ने आके अपने मुंह से बोली थी भाई कि उसको कोई और पसंद था जिसकी वजह से उसने इसके साथ में रहना ना पसंद करके उससे शादी करने के लिए इसने इससे डिवोर्स ली थी। फिर बाद में उसने उससे भी शादी नहीं की और फिर बाद में शाहरुख से उसकी हुई, ठीक है। बाकी ये बात भी आप लोगों को अच्छे से पता होगी कि ना वो खर्चा भेजता था, ना वो बात करता था उससे और ना ही वो इसके साथ में रहता था। ये भी रीज़न था इसके डिवोर्स का। लेकिन मैं लानत भेजती हूँ ऐसे बाप भाई के ऊपर जो कि अपनी ही बहन के कपड़े उतार रहा है वाईटी पे बैठ के। पैसे के लिए लोग कितना गिर जाते हैं ना, और इन लोगों ने तो हद पार कर दी है, कोई हद ही नहीं छोड़ी है पैसे के लिए, इतना गिर गया ये घटिया आदमी। बाकी इसने जो ये बोला है ना कि मैं जितना भी गिरा हुआ हूँ, मैं इतना गिरा हुआ नहीं हूँ, बल्कि तू उससे ज़्यादा गिरा हुआ है। पता है, उसने तेरी बहन को गंदा नहीं किया और वो तेरी बहन का भाई नहीं लगता था, वो उसके सगे में नहीं लगता था। हाँ कज़न भाई था वो अलग बात है, लेकिन जिस तरह से तुम लोगों के रिश्ते हैं ना, तो उसने एक गैर होके इतना गंदा नहीं किया जितना गंदा तू सगा भाई होके किया उसको, ठीक है। तो तू तो ये बोली मत कि तू उतना गंदा नहीं है जितना तू है। तेरे कैरेक्टर तो पूरी वाइटी देख रही है, तूने तो कोई औरत को गंदा करने से नहीं छोड़ा, तूने किसी को भी नहीं छोड़ा है। तूने औरतों के साथ में अफेयर कर करके उनको ब्लैकमेल करके उनसे पैसे ऐंठना, फिर उनको ब्लैकमेल करना, उनकी पिक्चरों की धमकियां देना। अरे तेरे से गंदा वाईटी पे कोई भी नहीं है, यहाँ तक कि घोंचू भी नहीं, और तू आके बात करेगा, तेरा मुंह देख।
तुमने ही पहला घर अपने भाई का खराब किया है।
चलो भाई मान लिया कि उसने अपने भाई का घर खराब किया है, मान लिया उसने अपने भाई का घर खराब किया है। तूने तो अपने बच्चों की ज़िंदगी ख़राब कर दी, तूने तो अपनी ही बीवी का घर ख़राब कर दिया। तेरा मुंह है ये बात करने वाला कि तूने अपने भाई का घर ख़राब किया है। अरे लानती, थोड़ी तो शर्म कर ले। अच्छा जी, तो थोड़ी सी बात के ऊपर यहाँ पे ध्यान देना कि गोंचू को पिटारा ने इतना गंदा की, इतना गंदा की, फिर भी आज तक के वो पिटारा से ही चिपका हुआ है और ये सिंपैथी लेते रहती है कि मेरे हस्बैंड ने लव मैरिज कर लिया तो मैं बहुत मजलूम हूँ। जबकि डीडी ने इस वीडियो में क्या बोला है पता है कि तुम मेरे को धमकियां दे रहे हो, तुमको तुमने कहा है कि मैं डीडी को छोड़ूंगा नहीं, तो तुम्हारी बहन जो धमकियां दे रही है कि मैं इनकी नस्लें तबाह कर दूंगी, अगर डीडी के आंख में आंसू आया तो मैं इनको घुस जाऊंगी, ये कर दूंगी, वो कर दूंगी, तो तुमको वो नहीं नज़र आ रहा। अगर यहाँ से थोड़ा सी बोल दिया तो तुम आ गए रिएक्शन देने, तुम आ गए धमकियाँ देने। मतलब ये छमिया की फैमिली के साइड लेके अपनी वाइफ जो इसके दो बच्चों की माँ है उसके खिलाफ बोल रहा है। देख लो, ऐसी होती है सेकंड मैरिज। जो दूसरी बीवी होती है ना वो गुलाब जामुन लगती है ना के पिटारा वाली होती है सेकंड वाइफ, सेकंड मैरिज, समझ आई? बाकी बेगैरत आदमी, छिचोरे दल्ले, थोड़ी सी शर्म कर ले। तू किसके लिए बोल रहा है? तेरी बीवी है वो, उसका इतना नहीं बल्कि उसकी जगह पे कोई और रहती ना, तेरा सर फोड़ देती, तुझे कब्र में भेज देती। वो तो सिर्फ बोली है, और वो भी क्या बोली उसने कि तेरे आंख में आंसू आएगा तो करेंगी वो, और तू उसी के ऊपर ये बात को लेके रिएक्शन दे रहा है। लख दी लानत है तेरे ऊपर। और एक बात कि ये वीडियो है ना, इससे छमिया बनवा रही है कि हमारी तरफ से तू उनको जवाब दे, दोनों भाई बहनों का मुंह तोड़ जवाब दे। ये छमिया ने वीडियो बनवाई है, जैसे पिटारा गोंचू से वीडियो बनवाती है ना, वैसे ही ये गोंचू से छमिया ने वीडियो बनवाई है। वरना आप लोग खुद सोचो कि उन लोग तो दोनों जने नॉर्मल सी ब्लॉगिंग कर रहे हैं, वो एक कम्युनिटी लगा के बात को छोड़ दिया है, वो अपनी नॉर्मल ब्लॉगिंग कर रही है, फातिमा अपनी नॉर्मल ब्लॉगिंग कर रही है। इतने दिन के बाद में इसको कीड़ा काटा कि ये आया मुंह उठा के उनके ऊपर रिएक्शन देने के लिए, तीन चार दिन पहले की बातें उठा उठा के उनको जवाब दे रहा है। मतलब कि छमिया इतनी ज़्यादा अंदर से शैतान औरत है, दज्जाल क्या बोलते हैं इसको, फिरौन औरत है कि वो बिठा के तुझे गंदा करवा रही है अपनी बीवी को। और कैमरे के सामने क्या बनती है, बहुत अच्छी है, बहुत नेक है। इसने बोली है कि नहीं पहली बीवी को डिवोर्स नहीं देना, उनको भी देखो, अपने बच्चों को भी देखो, उनको भी खर्चा दो, बहुत नेक है। तो ये सब क्या करवा रही है वो नेक बीबी? अरे घटिया समिया, सुन मेरी बात, बहुत जल्दी तेरा भी वक्त आएगा, ये तेरे ऊपर भी ऐसी रिएक्शन देगा, टेंशन मत ले तू, तेरे भी प्रूफ जमा करके रखेगा ये, समझी? ज़्यादा उछल मत। बाकी ये उसके बाप की दूसरी शादी गिनवा रहा है कि तेरे बाबा ने भी दूसरी शादी की है, बल्कि ना ही तो फातिमा ने ये शादियों वाला टॉपिक अपने सास ससुरे पे या किसी पे लेके गई, ना ही इसके भाई ने इसके माँ बाप के ऊपर शादियों को लेके बात किया, लेकिन ये डायरेक्ट उसके बाप के ऊपर चला गया, जबकि उसके बाप ने अपनी बीवी के गुजरने के बाद में दूसरी शादी किया था। अच्छा, इसको बोलते हुए शर्म भी नहीं आ रही है, ये बार बार जो उसको बोल रहा है, शहजाद को, शहबाज क्या नाम है उसको बोल रहा है कि अपने गिरेबान में झांको, अपने गिरेबान में झांको, तो तू भूल गया झांकना। उसके तो बाप ने की ना, तेरी तो माँ ने की है तीन तीन शादी, तीन तीन शादी की तेरी माँ ने, तेरे को तो डूब के मर जाना चाहिए। तू उसके बाप के ऊपर बात करने से पहले अपने गिरेबान में झांक के तेरी माँ कितनी बड़ी वो आर औरत थी जो तीन तीन शादियां करके बैठी है और आज भी उसके अफेयर चालू है। इंस्टाग्राम पे किससे किससे वो बात करती है। तू मुंह खुलवाना चाहता है तो खुलवा मुंह, और पता है इसके बाप की शादी के ऊपर इसने क्या बोला कि तुम्हारे बाप ने दूसरी शादी की, तुम्हारी दूसरी शादी है, तुम्हारे भाई ने दो शादी की, तो तुम लोगों ने किया तो सही है, लेकिन दूसरा करे तो वो गलत हो गया। तो यही बात तो मैं बोल रही हूँ ना कि तू किया तो सही है, गोंचू ने किया तो गलत हो गया। हाँ, तुम लोगों ने जो दो साल तक के ऑडियंस को बेवकूफ़ बनाए, सिंपैथी दे दे के पिटारा को कि गोंचू ने दूसरी शादी कर लिया, शादी कर लिया, तो वहाँ पे गोंचू कैसे गलत था? तूने भी तो यही किया था ना, गोंचू को गलत साबित किया था तूने, और आज तू सही है। अरे बेगैरत, अपने गिरेबान में झांक और चुल्लू भर पानी में डूब मार।
से पता है, लेकिन मैं, मैं बस चुप करके सब्र करके बैठा हूँ कि कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, क्योंकि आगे मेरी बच्चे हैं, ठीक है ना, मेरी बच्चे।
अच्छा, लोगों को इतना गंदा कर रहा है सारा कुछ, ये मिर्ची मसाला लगा के एक्स्ट्रा गलत बोल बोल के, एक्स्ट्रा कीचड़ उछाल उछाल के उनके कैरेक्टर के ऊपर बात कर रहा है, और फिर बोल रहा है कि मैं तो चुप करके बैठा हूँ क्योंकि आगे मेरी बच्चियाँ हैं। अच्छा, तू चुप करके बैठा है, इतना सब तूने बोल लिया और फिर तू बोल रहा है कि तू चुप करके बैठा है। और रही बात है कि आगे तेरी बच्चियाँ हैं, बच्चियों का तूने सोचा? बच्चियों का सोचा होता तो ये छमिया तेरी ज़िंदगी में नहीं आती, समझा? ये छमिया से तू शादी नहीं करता, तू आसिम की जान नहीं लेता। तो बच्चियों का तेरे मुंह से नाम तो बिल्कुल भी शोभा नहीं देता है, उनका तो तू नाम ही मत लिया कर दगड़ दल्ले। अच्छा, ये कभी नहीं सुधरेगा, जैसे कि मैंने बोली हूँ ना, तो ये आ, बोल रहा है कि फातिमा धमकियाँ दे रही है कि मैं प्रूफ लगाऊंगी तो मैं ये लगाऊंगी, तो एक ही बार में लगा दो, रोज़ रोज़ की धमकियाँ देना बंद करो। तुम लोग प्रूफ लगाओ तो मैं भी प्रूफ लगाऊंगा। तुम लोग वो इंसाफ बीबी की तरह धमकियाँ दे रहे हो कि वो भी आ जाती थी कि मैं आज ये लगाने लगी हूँ, आज वो लगाने लगी हूँ। अबे दगड़ दल्ले, अभी भी तुझे समझ में नहीं आया इंसाफ बीबी तो तेरी बीवी बन गई। हाँ, तेरी बीवी है इंसाफ बीबी, जिसको तूने खुद ने इंसाफ बीबी बनाया है। अल्हम्दुलिल्लाह सलमा तो बनी ही नहीं इंसाफ बीबी, उसका तो इंसाफ अल्लाह दिखा रहा है। देख ले तू कैसे जलीलो ख्वार हो रहा है, और आगे भी होगा इंशाअल्लाह, टेंशन मत ले तू। तेरे साथ में तो वो वो होगा ना जिसका तूने सपने में भी नहीं सोचा था। यही छमिया तेरा कबाब बना के ना खा गई और बोलेंगी भाग गया मुझे भी छोड़ के, तो बोलना तू, समझा? आया बड़ा इंसाफ बीबी, उसका तो तू खा नहीं लेता ना जब तक के तेरा खाना नहीं हजम होता है, गिरा हुआ घटिया आदमी। मैं तो बोलती हूँ ना कि फातिमा को दो रकात शुक्राना की नमाज अदा करना चाहिए कि ये आदमी से उसकी जान छूट गई, वरना ये आदमी ना इसकी बच्चियाँ जब बड़ी होती ना, ये उनकी इज्जत पे भी हाथ डालता, ये उनको बेचता, ये उनसे ना पैसे कमाता। इतना ये पैसे का लालची और भूखा और घटिया है जो अपनी माँ की इज्जत पे हाथ डाल सकता है, पूरे ज़माने में उसको रुसवा कर सकता है, अपनी बहन के कैरेक्टर को कर सकता है गंदा। तो आप लोग सोचो क्या ये अपनी बेटियों को छोड़ देता? तो सबसे ज़्यादा अच्छा यही हुआ है फातिमा तुम्हारे साथ कि ये घटिया आदमी से तुम्हारी बेटियों की इज्जत बच गई है, समझी? दो रकात शुक्राना अदा कर और छोड़ दे इसका पीछा, छोड़ दे इस आदमी का साथ। और मैं तो बोलती हूँ ना, इसको तो डिवोर्स ले लेना चाहिए। इस घटिया आदमी के साथ में अपना नाम जोड़ के रखना एक लानत से कम नहीं है। इतना ये जलन की आग में डूबा हुआ आदमी है, इतना ज़्यादा इसका कोई भरोसा नहीं है भाई, कल को ये आके बोल देगा कि इसने तो नैना के साथ में सोया भी था, नैना ने इसका जाया भी की थी। मतलब कि छमिया के लिए ये इतना पागल हो गया है कि इसको कुछ समझ नहीं आ रहा है कि मैं किसकी इज्जत पे हाथ डाल रहा हूँ, मैं किसकी इज्जत उछाल रहा हूँ, इसको कुछ समझ नहीं आ रहा है। और जिस तरह से तूने फातिमा के और आयशा के साथ किया है ना, उसी तरह से तेरे साथ भी होगा, टेंशन मत ले। ये तो तू टांग पे टांग बैठ के रिएक्शन दिया है ना, इंशाल्लाह तेरी ये टांगे नहीं रहेंगी इंशाल्लाह। आसिम का हालत देखा था ना तूने, उससे भी बुरी मौत तेरे को मिलेंगी, बस तू सब्र कर। अब चलो इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।